तो भाई लोग कैसे हो? तो जैसे कि हमने कल वाली वीडियो में डिस्कस किया था, venom the last dance का कोलैब 18 अक्टूबर को गेम के अंदर देखने मिलने वाला है एंड आज वो चीज BGMI and PUBG mobile के अंदर आ चुकी है। और अगर आपने मेरी इंस्टाग्राम की रील देखी है जो मैंने सुबह ही अपलोड की थी, तो आपको ऑलरेडी इन पावर्स को कैसे यूज करना है, ये पावर कहां कहां पे मिलेगी, सब कुछ पता होगा। इसलिए कहता हूं इंस्टा पे जरूर फॉलो करना, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन एंड पिन कमेंट में दे दूंगा। वहां पे रील्स में मैं काफी सारा कंटेंट अपलोड करता हूं, तो आपको काफी सारी इंफॉर्मेशन पहले से पता रहेगी यूट्यूब वीडियो आने के पहले। और इस वीडियो को लाइक जरूर देना, चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के नोटिफिकेशन ऑल पे करना एंड कमेंट सेक्शन में आपकी कैरेक्टर आईडी कमेंट करना, क्योंकि इस वीडियो से एक लकी बंदा रॉयल पास जीतने वाला है। तो जैसे ही फ्लाइट पाथ का एनिमेशन शुरू होता है, वेनम यहाँ पे लटकते हुए, कूदते हुए, चिल्लाते हुए आता है। एंड मेरे लिए तो काफी सरप्राइजिंग था क्योंकि मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इस कोलैब की शुरुआत कुछ इस तरीके से होगी। यहाँ पे देख सकते हो कितना बढ़िया एनिमेशन इन्होंने बनाया है एंड काफी कूल लुक दिया है वेनम को। तो फाइनली ये कुछ चिल्लाता है एंड फ्लाइट से नीचे कूद जाता है एंड जैसे ये नीचे कूदता है, नई नई लोकेशंस पे इसके सिम्बियोट बनने वाले हैं। एंड आप लोगों ने अगर स्पाइडरमैन मोड खेला है तो भाई ये उससे बेहतर है, ट्रस्ट मी गाइस। तो चलिए इसकी एक लोकेशन पे चलते हैं। तो वो वाली लोकेशन होने वाली है पोचिंग की। ऐसे गाइस आप यसनाया, मिल्टा पावर अलग अलग जगह पे जा सकते हो, बहुत सारी जगहों पे इसकी पावर आपको मिल जाएगी। तो फिलहाल अपन पोचिंग की में चलते हैं एंड जो पीछे के साइड दो घर है वहां पे आपको कुछ इस तरीके का नजारा देखने मिलेगा। घरों के ऊपर ये काली काली चीज आ गई है, तो मुझे लगा था पहले कि इसकी क्रेट होने वाली है जहां से हम इसकी पावर ले पाएंगे, बट ऐसा कुछ भी नहीं है। सारा खेल इस वॉर हॉर्स में छुपा हुआ है। जी हाँ गाइज, ये जो काले कलर का घोड़ा आप देख रहे हो इसका नाम है वॉर हॉर्स एंड इसके पास ऑलरेडी वेनम की पावर है। तो अपन सबसे पहले इस घोड़े को चला के देखते हैं, घोड़े पे सवार होते हैं एंड इसकी पावर क्या क्या है ये पहले चेक करते हैं। उसके बाद मैं आपको बताता हूं कि वेनम की पावर आप अपने कैरेक्टर में किस तरीके से ले सकते हो। तो जैसे आप घोड़े के ऊपर सवार हो जाओगे, आपको यहाँ पे तीन ऑप्शंस आने वाले हैं, थ्रो, अटैक एंड जंप। तो अगर आप अटैक ऑप्शन का इस्तेमाल करते हो तो ये घोड़े के ऊपर भाला लेके काले कलर का सामने की तरफ अटैक वाला एनिमेशन करेगा। अगर आप थ्रो बटन दबाते हो तो इस भाले को ये फेंकने वाला है एंड उसके बाद 10 सेकंड का टाइमर शुरू हो जाएगा, उसके बाद ही इस पावर को आप फिर से इस्तेमाल कर पाओगे। बाकी जंप ऑप्शन तो है ही है, काफी बढ़िया लग रहा है ये हॉर्स, वॉर हॉर्स अच्छी तरीके से जंप भी कर रहा है एंड काफी ऊंची जंप लगा रहा है, तो आराम से आप ऑब्स्टेकल्स को पार कर सकते हो। तो ये बात हो गई वॉर हॉर्स की।
एंड अगर आपको लग रहा है कि भाई ये वॉर हॉर्स को मैं यहाँ पे छोड़ दूंगा एंड कोई चोरी करके चला जाएगा तो मैं क्या करूंगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। जैसे आप इस वॉर हॉर्स के नज़दीक जाओगे आपको ऑप्शन मिलने वाला है रिट्रीव करने का। जैसे ये बटन पे क्लिक करोगे ये पूरी पावर आपका कैरेक्टर रिट्रीव कर देगा, यानी कि इस वॉर हॉर्स से खुद में ले लेगा। एंड जहाँ पे हम लोग थ्रोएबल्स रखते हैं वो वाले स्लॉट में देखना तो आपको वहाँ पे ये पावर इक्विप हुई हुई दिख जाएगी। एंड आप अगर दूसरे घोड़े पे पावर देना चाहते हो तो उसके नज़दीक जाके पजेस दबाना है तो उस हॉर्स के अंदर फिर से ये पावर चली जाएगी। बट I think आपको ये करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अपना खुद का कैरेक्टर ब्लैक सिम्बियोट आर्म की मदद से क्या क्या कर सकता है ये आप इमेजिन ही नहीं कर सकते। तो फिलहाल गाइज अपन यहाँ पे ना पावर रिट्रीव करते हैं इस वॉर हॉर्स से एंड चेक करते हैं कि अपन यहाँ पे क्या क्या कर सकते हैं। ठीक है, तो अपने कैरेक्टर के अंदर ये पावर आ चुकी है, तो घरों के ऊपर तो आप ऑब्वियसली जा ही सकते हो। कुछ इस तरीके से आपको एक लाइन आएगी ब्लैक कलर की एंड यहाँ पे एक ट्रैजेक्टरी भी दिखेगी, तो इसका इस्तेमाल करोगे तो हवा में उड़ सकते हो। ये देखो अपना कैरेक्टर इतने ऊपर उड़ गया, बट थोड़ा संभल के करना, नॉक वॉक मत हो जाना। बट इस पावर का इस्तेमाल आप तेजी से आगे डैश करने के लिए कर सकते हो, एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन पे बहुत फास्ट बहुत तेज जाने के लिए कर सकते हो। यहाँ तक कि आप एनिमीज को ट्रैप कर सकते हो, गाड़ियाँ उठा सकते हो, एयरड्रॉप दूर से नज़दीक मंगवा सकते हो एंड बहुत कुछ। तो सारी चीज़ें फिलहाल अपन यहाँ पे ट्राई करते हैं एंड देखते हैं अपन क्या क्या कर सकते हैं। तो ये देखो भाई अपना कैरेक्टर किस तरीके से हवा में उड़ के यहाँ पे पहुंच गया। तो अब घर आ गया आगे पोचिंकी के, तो इन घरों के ऊपर चलेंगे एंड यहाँ पे भी कुछ ट्रिक्स का अपन इस्तेमाल करते हैं। Let's see guys, ये देखिए इतना लंबा आर्म एंड यहाँ पे हम इस घर के ऊपर आ चुके हैं। अगर आपको दूर दूर घरों पे जाना है तो आप अपनी आर्म की ट्रैजेक्टरी ऐसे रेड कलर के ये बना के फिर इस पावर को यूज कर सकते हो। एंड ये देखो भाई बंदा कहां से कहां आके गिर गया है। तो इमेजिन करिए गाइस किस तरीके से आप इसे इस्तेमाल कर सकते हो। अब आपको गेम के अंदर हैक हुक लगाने की जरूरत नहीं है भाई, ये पावर मिल गई तो काम बन गया। अब जैसे कि सामने ये टॉवर दिख रहा है तो अपन कोशिश करेंगे टॉवर के ऊपर जाने की एंड यहाँ से ऊंची जंप लगाने की। ये देखो भाई साहब पूरा पोचिंग के नीचे <laughs> दिख रहा है। तो क्या क्या कर सकते हो देखो, मिल्टा पावर के टॉवर के ऊपर तक आप जाके चढ़ के बैठ सकते हो। तो काफी कूल है ना ये चीज। तो यहाँ से एक बार इसे इस्तेमाल करते हैं, ये देखिए इस आर्म से कितना मस्त तरीके से आप इसे यूज कर सकते हो। How cool. इतना ही नहीं गाइज, आप एनिमी को भी ट्रैप कर सकते हो इस सिम्बियोट आर्म में। तो यहाँ पे देखिए इसको किस तरीके से अपन ने खींच के अपने नजदीक लिया है। तो एक ट्रैप सेट कर सकते हो एंड कोई भी एनिमी आपसे बच के जा ही नहीं पाएगा। तो काफ़ी फनी है, काफ़ी मज़ेदार है। एंड स्पाइडरमैन अगर आपने वो वाला मोड खेला है तो आपको अगर वो मोड पसंद आया था तो भाई ये तो पावर ना स्पाइडरमैन से भी बेहतर है एंड मज़ा आएगा भाई इसे खेलने में। तो जाओ यार गेम के अंदर अभी जाओ, खेलो वेनम वाला मोड, वेनम आ चुका है। एंड रील पे काफी लोग पूछ रहे थे कि भाई bgmi में आ गया क्या? ऑफ कोर्स यार bgmi के अंदर ही आया है, bgmi का ही गेम प्ले है। तो जाओ खेलो एंड वीडियो को लाइक देना एंड दोस्तों को भी बताना एंड इंस्टाग्राम पे फॉलो करना। बाकी कमेंट सेक्शन में आपकी कैरेक्टर आईडी डाल देना, वहां से विनर पिक होने वाला है एंड जल्दी मैं विनर बताऊंगा एंड आपके अकाउंट में आ जाएगी रॉयल पास के लिए UC. So thank you guys and take care.